नमस्कार, nagpur hulchul में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं nagpur की विविध हलचल पर।
लोकमंच ज्येष्ठ नागरिक मंडल मालगीनगर व श्रुति योग हॉस्पिटल के संयुक्त तत्वावधान में मालगीनगर स्थित शिवाजी पार्क हनुमान मंदिर प्रांगण में अस्थि रोग शिविर आयोजित किया गया। दवाइयों का निःशुल्क वितरण किया गया। इस शिविर का लाभ कई स्थानीय वरिष्ठ नागरिकों ने लिया। शिविर की शुरुआत मंगलाचरण से हुई। शिविर में पूर्व vidarbha ज्येष्ठ नागरिक मंडल की महिला प्रमुख सुनंदा हरने प्रमुख अतिथि के रूप में उपस्थित थी। शिविर में वरिष्ठ समाजसेवी विलास बांगरे के सौजन्य से दवाइयां निःशुल्क वितरित की गई। प्रास्ताविक भाषण मंडल के अध्यक्ष रमेश जांगड़े ने दिया। सूत्र संचालन मंडल के सचिव व कार्यक्रम संयोजक डॉक्टर दीपक शेंडेकर ने किया। मान्यवरों का आभार कैप्टन प्रभाकर विंचुरकर ने माना। शिविर में श्रुति योग हॉस्पिटल के डॉक्टर योगेश कामड़ी ने सेवा प्रदान की। शिविर के सफलतार्थ नामदेव सिंह भास्कर गावंडे, दिलीप गायकवाड़, प्रभाकर सव्वालाखे, वासुदेव खड़से, अरुण वानखेड़े, प्रमोद अंजनकर आदि ने प्रयास किया। मेडिकल सुविधाओं का निर्माण अब सार्वजनिक निजी सहयोग से किया जाना चाहिए। चिकित्सा क्षेत्र सहित बुनियादी ढांचे के क्षेत्र में अनुसंधान को भी प्राथमिकता दी जानी चाहिए, क्योंकि नया अनुसंधान ही हमारा भविष्य है। कैंसर को कैसे रोका जाए, इस पर काफ़ी काम किया जा रहा है। कैंसर अस्पताल इस क्षेत्र में और अधिक प्रयास करेगी। यह प्रतिपादन केंद्रीय राजमार्ग और परिवहन मंत्री नितिन गडकरी ने किया। वर्धा जिले के सावंगी मेघे में दत्ता मेघे की पहल पर स्वर्गीय सिद्धार्थ गुप्ता स्मृति कैंसर ब्लॉक के उद्घाटन के अवसर पर गडकरी भाषण दे रहे थे। इस अवसर पर पूर्व सांसद दत्ता मेघे, जिले के पालक मंत्री सुनील केदार, सांसद रामदास तड़स, विधायक रंजीत कांबले, दत्ता मेघे विश्वविद्यालय के कुलपति वेद प्रकाश मिश्रा, विधायक समीर मेघे, सागर मेघे आदि मान्यवर उपस्थित थे। आगे बोलते हुए गडकरी ने कहा कि आज एक गरीब नागरिक के लिए अस्पताल में चिकित्सा का खर्च उठाना मुश्किल है। वह इतना खर्च वहन नहीं कर सकता। इसके लिए सार्वजनिक निजी भागीदारी के माध्यम से अस्पताल स्थापित किए जाए, जिससे गरीबों को रियायती दरों पर चिकित्सा सुविधाएं उपलब्ध कराई जा सके। अब हमें ऐसी चिकित्सा परियोजनाओं को सामाजिक, आर्थिक और शैक्षिक रूप से पिछड़े क्षेत्रों में स्थापित करने की आवश्यकता है। झिलमिलाते प्रकाश और जगमग मंच पर हजारों श्रोताओं के समक्ष रैप गायन प्रस्तुत करने वाले रैप सिंगर योयो हनी सिंह उर्फ हृदय सिंह न्यायालय के आदेश का पालन करते हुए शनिवार को ही nagpur पहुंच गए थे। रात में सैंपल लेना संभव न होने के कारण रविवार को उन्होंने कोतवाली थाने पहुंचकर वॉइस सैंपल देने के लिए रैप गाकर सुनाया। न्यायालय के आदेश के बाद वॉइस सैंपल लेने के दौरान ठीक से आवाज़ रिकॉर्ड हो सके, इस उद्देश्य से पुलिस ने भी करीब तीन घंटे तक कई बार टेक रिटेक लिया। थोड़ी मशक्कत के बाद ही व्यवस्थित वॉइस सैंपल लिया जा सका। बता दें कि अपने गीतों में अश्लील शब्दों का प्रयोग कर उसे यूट्यूब पर अपलोड किए जाने के कारण योयो हनी सिंह फिलहाल मुसीबत में फंसे हुए हैं। उनके खिलाफ nagpur के एक व्यवसायी आनंदपाल सिंह जब्बल ने मुंबई उच्च न्यायालय की nagpur खंडपीठ में याचिका दाखिल की थी।
उच्च न्यायालय ने वह याचिका मंजूर कर हनी सिंह के खिलाफ एफआईआर दर्ज करने का आदेश जारी किया था। उसके अनुसार हनी सिंह के खिलाफ वर्ष 2014 में पांचपावली थाने में एफआईआर दर्ज की गई थी। इस मामले में सत्र न्यायालय ने वर्ष 2015 में हनी सिंह को सशर्त जमानत दी थी। nagpur कानून के क्षेत्र में एक बड़ा नाम है और इस शहर ने सुप्रीम कोर्ट को भी कई जज दिए हैं, इसलिए nagpur के लिए अति महत्वाकांक्षी maharashtra नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी भवन के निर्माण की गति के अनुसार इस कार्य के लिए आवश्यक धनराशि तत्काल स्वीकृत की जाए, ऐसे स्पष्ट निर्देश पालक मंत्री डॉक्टर नितिन राउत ने संबंधित विभाग के सचिव को दिए हैं। पालक मंत्री doctor Raut Maharashtra national law university के पहले चरण के निर्माण कार्य की समीक्षा के लिए आयोजित बैठक में बोल रहे थे। विधि विश्वविद्यालय के कुलाधिपति और उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश बी आर गवई, मुंबई उच्च न्यायालय के न्यायमूर्ति एस बी शुक्रे, न्यायमूर्ति ए एस चांदुरकर, न्यायमूर्ति अनिल किल्लोर, विधि विद्यापीठ के प्राचार्य प्राध्यापक सहित लोक निर्माण एवं विद्युत विभाग के अधिकारी इस अवसर पर उपस्थित थे। बैठक से पूर्व पालक मंत्री डॉक्टर राउत ने न्यायाधीशों के साथ राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय परिसर का निरीक्षण किया। इस निर्माण की प्रगति के बारे में डॉक्टर राउत ने संतोष व्यक्त किया। लॉ बुकलेट सीएलआर का विमोचन भी पालक मंत्री के हाथों हुआ। डॉक्टर राउत ने प्रमुख सचिव विकास रस्तोगी से विधि विश्वविद्यालय के लिए स्वीकृत धनराशि की जानकारी मांगी। वो दिन दूर नहीं है जब nagpur से मुंबई की दूरी घटकर केवल साढ़े तीन घंटे रह जाएगी। ऐसा nagpur और मुंबई के बीच बुलेट ट्रेन चलाए जाने से संभव होगा। अपनी nagpur यात्रा पर पहुंचे केंद्रीय रेल राज्य मंत्री रावसाहेब दानवे ने उक्त जानकारी देते हुए बताया कि भारतीय रेलवे ने nagpur और मुंबई के बीच जो बुलेट ट्रेन संचालित करने का प्रस्ताव रखा है, उसके माध्यम से लगभग सात सौ सड़सठ किलोमीटर की दूरी महज साढ़े तीन घंटों में पूरी की जा सकेगी। इस ट्रेन की अधिकतम रफ्तार 350 किलोमीटर प्रति घंटा होगी। वर्तमान में यह दूरी तय करने में 12 घंटे का समय लगता है। प्रस्तावित Mumbai nagpur high speed rail corridor की विस्तृत परियोजना रिपोर्ट इस महीने के अंत तक या मार्च के पहले सप्ताह तक तैयार हो जाएगी। उन्होंने बताया कि इस समय ऐसे सात कॉरिडोर के लिए बुलेट ट्रेन की डीपीआर का काम किया जा रहा है। दानवे ने कहा, हमने इस सुपरफास्ट ट्रेन का प्रस्ताव समृद्धि हाईवे प्रोजेक्ट के साथ रखा है। हमारे लिए अच्छी बात यह है कि सत्तर फीसदी भूमि पहले ही हमारे पास है। हमें निजी पक्षों से केवल तीस फीसदी जमीन का अधिग्रहण करने की आवश्यकता है। उपराजधानी के फिल्म पत्रकार सलीम रहमान को मुंबई में पिछले दिनों एक सांस्कृतिक समारोह में प्रसिद्ध बॉलीवुड हस्तियों की उपस्थिति में बॉलीवुड आइकॉन अवार्ड 2022 से सम्मानित किया गया। फिल्म निर्माता मुकेश गुप्ता और ब्राइट आउटडोर मीडिया के योगेश लखानी ने सलीम रहमान को डॉक्टर कृष्णा चौहान के हाथों ट्रॉफी देकर सम्मानित किया। इस अवसर पर प्रमुख रूप से एसीपी बाजीराव महाजन, सांसद डॉक्टर सुनील बलीराम गायकवाड़, संगीतकार अनु मलिक, दीपा नारायण झा, कॉमेडियन सुनील पाल, एहसान कुरैशी, अरुण बख्शी, अली खान, अनिल नागरथ, गीतकार सुधाकर शर्मा, के के गोस्वामी, राजकुमार कनौजिया, गायक दिनेश राहटे, गीतकार जीनत एहसान कुरैशी, शिरीन फरीद सहित बॉलीवुड के कई जाने माने कलाकार उपस्थित थे। इस अवसर पर जलेबी बाई गीत की गायिका ऋतु पाठक को भी गायन के क्षेत्र में उपलब्धियों के लिए सम्मानित किया गया। कर्नाटक के हुबली में एक हिजाबधारी छात्रा के साथ कुछ असामाजिक तत्वों द्वारा अभद्र व्यवहार व रास्ता रोकने का प्रयास किया गया। इसके खिलाफ युवक कांग्रेस ने नारेबाजी कर अपना विरोध दर्ज किया। यह प्रदर्शन युवक कांग्रेस शहर उपाध्यक्ष वसीम खान के नेतृत्व में हुआ। इस अवसर पर nagpur शहर युवक कांग्रेस उपाध्यक्ष वसीम खान ने बताया कि सभी धर्मों के लोगों को उनके हिसाब के रहने और पहनावे का अधिकार हमारे देश के संविधान ने दिया है, इसलिए यह अधिकार उनसे कोई छीन नहीं सकता और संविधान मूल्यों के साथ कभी बर्दाश्त नहीं की जाएगी। इस अवसर पर ब्लॉक अध्यक्ष गोपाल पट्टम, nagpur शहर युवा कांग्रेस महासचिव अजहर शेख, शोएब खान, फरदीन खान, फिरोज खान, अतुल नवनगे, पवन काजी, सरफराज खान, जिशान बाबू, संकेत नितनवरे, इश्तियाक आदि कार्यकर्ता एवं पदाधिकारीगण उपस्थित थे। हाल ही में nagpur महानगर पालिका प्रशासन द्वारा शहर में स्थित ऐतिहासिक कुओं व बावड़ियों के संवर्धन करने का निर्णय लिया गया, जिसके अंतर्गत सभी कुओं की सफाई कर उस पर आरओ प्लांट लगाया जाएगा, जिससे पीने के पानी की समस्या काफ़ी हद तक कम हो जाएगी। nagpur शहर में बावन ऐतिहासिक कुएं होने की जानकारी nagpur महानगर पालिका के दस्तावेजों में दर्ज है, लेकिन भोसलेकालीन क्षेत्र को देखें तो अब भी कई कुएं हैं जिसकी जानकारी मनपा प्रशासन के पास नहीं है। जीरो माइल फाउंडेशन के सदस्य व जलमित्र डॉक्टर प्रवीण डबली ने महापौर दयाशंकर तिवारी का इस मुद्दे को न्याय देने हेतु आभार माना है। साथ ही उन्होंने उम्मीद जताई है कि मनपा चुनाव के बाद आने वाली नए पदाधिकारी भी इस योजना को अमल में लाएंगे। साथ ही एक समयबद्ध कार्यक्रम के अंतर्गत निश्चित समय में कार्य पूर्ण करने की घोषणा करनी चाहिए। ज्ञात हो कि ऐतिहासिक कुओं के संबंध में जीरो माइल फाउंडेशन के सदस्य व जलमित्र डॉक्टर प्रवीण डबली ने पंद्रह मई दो हज़ार इक्कीस को महापौर दयाशंकर तिवारी व पालक मंत्री नितिन राउत को ऑनलाइन ज्ञापन देकर शहर के ऐतिहासिक कुओं का संवर्धन करने की मांग की थी। इस पर मनपा प्रशासन ने कार्रवाई की है। Bhagwani Devi Gopaldas Shroff girls high school व जूनियर कॉलेज जरीपटका nagpur में मातृपितृ पूजन दिवस का आयोजन किया गया। इस कार्यक्रम में अतिथियों के रूप में प्रवीण कुलकर्णी, जया आसनानी, सालवेकर, गीत केसनानी, कीर्ति विधानी, विक्रम भाई, धनवंती बुधवानी, साहू, बालानी प्रमुखता से उपस्थित थे। कार्यक्रम की शुरुआत सरस्वती वंदना से हुई। अतिथियों का स्वागत शाला की प्राचार्य चित्रा दौलतानी द्वारा किया गया। आसाराम बापू बाल कल्याण संस्था की ओर से इस अवसर पर प्रवीण कुलकर्णी ने बच्चों को नैतिक मूल्यों की जानकारी दी। जागृति करने हेतु वैलेंटाइन डे के प्रतिरोध में इसे मातृ पितृ पूजन दिवस के रूप में मनाने का श्रेष्ठ कदम उठाया गया है, जिसे साकार रूप देने के लिए एवं सामाजिक दूरी का पालन करते हुए शाला के कक्षा पाँचवीं से बारहवीं की कुछ छात्राओं को माता-पिता का पूजन कर व उनका आशीर्वाद लेकर समस्त पूजा विधि विधान के साथ संपन्न किया।
जया आसनानी तथा उनके सहयोगियों ने शाला की प्राचार्य चित्रा दौलतानी, शाला की पर्यवेक्षिका पद्मजा कुंभलकर एवं अन्य सदस्यों का इस कार्यक्रम में सहयोग देने के लिए सत्कार किया। आभार प्रदर्शन शाला की प्राचार्य चित्रा दौलतानी द्वारा किया गया। कार्यक्रम का संचालन टीना सुगंधी द्वारा किया गया। आज 15 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के सभी नागरिकों का कोविशील्ड का टीकाकरण nagpur महानगर पालिका के साथ साथ सरकारी केंद्रों पर होगा। टीकाकरण का समय शाम के 5 बजे तक होगा। टीकाकरण के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों पद्धतियों से पंजीकरण किया जा सकता है। इसी तरह ड्राइव इन वैक्सीनेशन केंद्रों पर भी 15 वर्ष और 45 वर्ष से अधिक आयु के सभी नागरिकों को कोविशील्ड के जरिए टीकाकरण किया जाएगा। यह जानकारी चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर ने दी। इसी तरह 15 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के नागरिकों के लिए कोवैक्सीन का पहला और दूसरा dose medical college doctor Baba Saheb Ambedkar अस्पताल कामठी रोड व स्वर्गीय प्रभाकर दटके मनपा महाल रोग निदान केंद्र, एम्स आइसोलेशन अस्पताल इमामबाड़ा, इंदिरा गांधी अस्पताल गांधीनगर, मनपा स्त्री अस्पताल पांचपावली और प्रगति हॉल दिघोरी में उपलब्ध है।
पंडित दीनदयाल उपाध्याय की पुण्यतिथि के अवसर पर उनकी प्रतिमा पर माल्यार्पण कर समर्पण का कार्यक्रम बीजेपी कार्यालय में संपन्न हुआ। इस कार्यक्रम में कर वसूली समिति सभापति महेंद्र धनविजय ने कहा कि पंडित दीनदयाल उपाध्याय के विचारों को हमें पालन करना चाहिए। मंगलवारी जोन अध्यक्ष प्रमीला मथरानी ने पंडित दीनदयाल उपाध्याय के जीवन और कार्यों पर प्रकाश डाला। इस कार्यक्रम में वार्ड अध्यक्ष जगदीश वंजानी, मनीष दासवानी, महामंत्री राजेश धनवानी, विजय तांबे, ओम सेवानी, राजू ढोलवानी, चिराग गोधानी, अमिताभ मेश्राम, किशोर लालवानी, कन्हैया रूपचंदानी, अर्जुन गंगवानी, वार्ड महिला अध्यक्ष सीमा मेश्राम, पूजा मोरियानी समर्थ, सीमा रामचंदानी, खेलेंद्र बिठले आदि उपस्थित थे। आर्य विद्या सभा द्वारा संचालित दयानंद आर्य कन्या महाविद्यालय जरीपटका में शारीरिक शिक्षा व क्रीड़ा विभाग द्वारा आजादी के अमृत महोत्सव वर्षगांठ पर 75 करोड़ सूर्य नमस्कार उपक्रम मिशन के अंतर्गत महाविद्यालय के सभागृह में सूर्य नमस्कार इवेंट का आयोजन किया गया। कोरोना महामारी के चलते नियमों का पालन करते हुए प्राचार्य डॉक्टर श्रद्धा अनिल कुमार के मार्गदर्शन में सूर्य नमस्कार इवेंट का प्रारंभ किया गया। इस अवसर पर खेल विभाग प्रमुख प्राध्यापिका डॉक्टर मीना बाल पांडे ने छात्राओं तथा प्राध्यापिकाओं से सूर्य नमस्कार करवाया। इसमें महाविद्यालय के प्राचार्य, सभी प्राध्यापिका तथा कर्मचारी वर्ग और छात्राओं की बड़ी संख्या में उपस्थिति रही। इंटेक nagpur चैप्टर ने सक्करदरा परिसर में हेरिटेज वॉक का आयोजन किया। वॉक हाइब्रिड मोड में आयोजित की गई थी। हेरिटेज संरक्षण क्षेत्र में दिलचस्पी रखने वाले 60 से अधिक लोगों ने ऑफलाइन माध्यम से इस उपक्रम में भाग लिया और 30 प्रतिभागी ऑनलाइन माध्यम से शामिल हुए। इंटेक की सहसंयोजक आर नीतिका एस रामानी ने हेरिटेज वॉक का संचालन और नेतृत्व किया। ऑनलाइन सत्र में संयोजक डॉक्टर मधुरा राठौड़ शामिल हुई। आर रामानी ने प्रतिभागियों को सक्करदरा क्षेत्र के इतिहास के बारे में जानकारी दी। रघुजी राजे भोसले के शासनकाल में इस क्षेत्र को nagpur के बाग के रूप में विकसित किया गया।
रघुजी राजे भोसले ने सक्करदरा को अपना महल बनाया। वसंत पंचमी उत्सव, चिड़ियाघर और सीताबर्डी युद्ध जैसे विभिन्न चीजों पर आर नीतिका एवं एस रमानी द्वारा प्रकाश डाला गया। हेरिटेज वॉक सक्करदरा झील से शुरू हुई और नगर खाना दरवाजे में संपन्न हुई, जिसमें लक्ष्मी नारायण मंदिर, झील के किनारे का दरवाजा, कुआं, पुष्पकर्णी, राजवाड़ा, बाराद्वारी, पीला बंगला और लाल बंगला सहित विभिन्न विरासत संरचनाओं का समावेश है। हाइब्रिड मोड में हेरिटेज वॉक आयोजित करने का पहला प्रयास सफल साबित हुआ, क्योंकि nagpur की विरासत केवल शहरवासियों तक ही सीमित नहीं थी, बल्कि ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के माध्यम से भारत के विभिन्न हिस्सों तक पहुंच गई थी। भारतीय जनता पार्टी जरीपटका में कांग्रेस नेता व प्रमुख समाजसेवी दौलत कुंगवानी व श्याम हुंदराज जेसवानी का पूर्व स्थायी समिति अध्यक्ष वीरेंद्र कुकरेजा की अध्यक्षता में आयोजित कार्यक्रम में भारतीय जनता पार्टी में आगमन हुआ। सर्वप्रथम सभी ने वसंत शाह चौक स्थित चिंताहरण गणेश मंदिर तथा हेमू कालानी स्थित हनुमान मंदिर में माथा टेककर आशीर्वाद दिया। इसके पश्चात केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी के हस्ते नवनियुक्त कार्यकर्ताओं एवं पदाधिकारियों का भाजपा का दुपट्टा पहनाकर भारतीय जनता पार्टी में प्रवेश करवाया। कांग्रेस के पूर्व पदाधिकारियों और कार्यकर्ताओं ने बड़ी संख्या में भाजपा में प्रवेश किया। नवनियुक्त पदाधिकारियों और कार्यकर्ताओं में गोवर्धन कोडवानी, राजा केवल रामानी, जेनिका कुंगवानी, देवानंद मोटवानी, रवि चंदवानी, राजेश केवल रामानी, राजकुमार करमचंदानी, प्रदीप कुंगवानी, माखी जानी, अमर दरियानी, श्याम केसवानी, राजू करमचंदानी, मनोहर रामचंदानी, लक्ष्मण कुंगवानी, साजन आनंदानी, विजय जेठानी, विजय वरियाणी, विकेश जेठानी, बंटी सबगड़ी, सुशील चेलानी, अशोक मोरनी, सत्यपाल केवल रामानी, संतोष रंगलानी, संजय चंदेकर आदि का समावेश रहा। इस अवसर पर गडकरी ने सभी भाजपा में प्रवेश करने वाले नवनियुक्त पदाधिकारियों एवं कार्यकर्ताओं को बधाइयां दी तथा पूर्व स्थायी समिति अध्यक्ष वीरेंद्र कुकरेजा ने भाजपा की आने वाले महानगर पालिका चुनाव में प्रभाग एक, प्रभाग चार व प्रभाग चौदह में पूरी नौ की नौ सीटें जीतने का विश्वास जताया। हाल ही में प्रेसिडेंट प्रोडक्शन हाउस के परचम तले बन रहे म्यूजिक वीडियो एल्बम हमनवा का लॉन्च किया गया। इस अवसर पर मुंबई के ताज होटल में पार्टी रखी गई थी। इस अवसर पर मुख्य अतिथि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के छोटे भाई प्रहलाद मोदी थे और जिनके साथ honorary consul of the United Republic of Tanzania Krishna Pimple, director Ajoykant Ruia, Progrid के डायरेक्टर तरुण आनंद, गजेरा डेवलपर के डायरेक्टर लीला गजेरा, फिल्म व टीवी निर्माता Sanjay Shravan, Hollywood actress Ileana, Bollywood actress Alina व जेबा खान आदि मान्यवर उपस्थित थे। शहर पुलिस आयुक्तालय और ट्रैफिक विभाग के सड़क सुरक्षा दल की ओर से तैंतीसवें सड़क सुरक्षा माह के तहत आयोजित चित्रकला प्रतियोगिता में एक हज़ार पचास बच्चों ने हिस्सा लिया और कागजों पर अपने मन के रंग उकेरे। ये कार्यक्रम हीरो मोटोकॉर्प के सहयोग से भारत नगर स्थित गायत्री एजुकेशन सोसाइटी के मैदान पर आयोजित किया गया।
चित्रकला प्रतियोगिता में ड्राइंग के साथ साथ घोषवाक्य स्पर्धा भी हुई। इस अवसर पर स्कूल के मुख्याध्यापक, शिक्षकों के अलावा कॉटन मार्केट जोन के पीआई हनुमंत उर्ला गोंडावार, गजानन भटकर, गायत्री एजुकेशन सोसाइटी के सचिव व पर्यवेक्षक रुपेंद्र बसेशंकर आदि मान्यवर उपस्थित थे। ग्रीन एंड क्लीन फाउंडेशन और सिद्धि विनायक ट्रस्ट के संयुक्त रूप से झिल्पी मोहगांव तालाब परिसर में स्वच्छता अभियान चलाकर 30 बोरी कचरा एकत्र किया गया। साथ ही वृक्षारोपण और रंग रोगन कर परिसर को सुंदर बनाया गया। इस परिसर में आने वाले पर्यटकों को परिसर स्वच्छ करने के संबंध में जनजागृति की गई। इस उपक्रम में पूर्व महापौर संदीप जोशी मुख्य रूप से उपस्थित थे। ग्रीन एंड क्लीन फाउंडेशन के फाउंडर संदीप मानकर ने जनता से अपील की है कि तालाब परिसर और नदी परिसर को स्वच्छ रखे ताकि गंदगी की वजह से पानी दूषित न हो और पानी में रहने वाले जीव जंतु को प्रदूषण की वजह से खतरा न हो। इस कार्यक्रम में दिनेश करमचंदानी, अनुराग नेवारे, नीलेश राउत, पंकज त्रिवेदी, शिव कुमार शाहू, संकेत तैवाड़े, राजेश संवदिया, साहिल मेश्राम, अमर हुसैन, अमन कानोजे, अनुराग बिसेन, राहुल ठाकुर, किरण बावने, रंजीता रामटेके, अभिषेक धरनेधर, संजय थोरी, विक्रम रेड्डी, प्रवीण पुराणिक, राजा ठकनायक, स्वप्निल यरपुढ़े, प्रशांत शाक्य, राहुल गवई, सचिन उइके, सचिन शेंडे, मोनिका मोटवानी, मंगेश मेश्राम, उमेश हेडाऊ, रिंकू छाबरा, गोपाल पेटकर, ज्योत्सना कुरेकर, सुरेश गंधेवार, कल्पना डोंगरे, कल्पना महोरले, प्रमोद रामटेके, भरत शाहू, रबजोत सिंह भसीन, श्रेष्ठ चौरसिया आदि उपस्थित थे। महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय और अखिल भारतीय गंधर्व महाविद्यालय मंडल मुंबई के बीच संगीत से जुड़ी अकादमिक गतिविधियों के दान प्रदान की दृष्टि से समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए गए। गुरुवार 10 फरवरी को संवाद कक्ष में आयोजित बैठक में विश्वविद्यालय के कुलसचिव कादर नवाज खान और भारतीय गंधर्व महाविद्यालय मंडल मुंबई के कुलसचिव विश्वास जाधव ने इस समझौते पर हस्ताक्षर किए। इस अवसर पर विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर रजनीश कुमार शुक्ल, प्रतिकुलपति प्रोफेसर हनुमान प्रसाद शुक्ल एवं डॉक्टर चंद्रकांत रागेट, अखिल भारतीय गंधर्व महाविद्यालय के अध्यक्ष डॉक्टर विकास कशालकर, उपाध्यक्ष पांडुरंग मुखले, कोषाध्यक्ष किशोर देशमुख, पदाधिकारी संध्या देशमुख, अंजलि निसाल एवं श्याम निसाल, विश्वविद्यालय के साहित्य विद्यापीठ के अधिष्ठाता प्रोफेसर अवधेश कुमार, प्रदर्शनकारी कला विभाग के अध्यक्ष डॉक्टर ओम प्रकाश भारती उपस्थित थे। इस समझौते के अंतर्गत स्नातक स्तर पर पाठ्यक्रम चलाना, हिंदी साहित्य, भाषा विज्ञान, संगीत और साहित्य काव्य रचना के सिद्धांत आदि विषयों को संगीत अलंकार पाठ्यक्रम में वैकल्पिक विषय के रूप में रखना, दोनों संस्थाओं के बीच अनुसंधान की गतिविधियों को संचालित करना, विश्वविद्यालय में स्वतंत्र रूप से भारतीय संगीत अध्ययन केंद्र स्थापना करना आदि मुद्दों को शामिल किया गया है। ये समझौता आगामी पाँच वर्ष तक की अवधि के लिए मान्य रहेगा।
तरुण क्रांति मंच के अध्यक्ष समाजसेवी डॉक्टर राजेंद्र धुमाल लक्ष्मीनगर nagpur को अमेरिकन यूनिवर्सिटी से डॉक्टरेट की उपाधि प्राप्त होने पर उन्हें जैन राजनीतिक चेतना मंच द्वारा सम्मानित किया गया। इस अवसर पर राष्ट्रीय उपाध्यक्ष श्री सुमित लल्ला जैन, nagpur भारतवर्ष दिगंबर जैन महासभा संगठन मंत्री डॉक्टर चंद्रनाथ भागवतकर, उपाध्यक्ष नानाजी थेरे ने सत्कार किया। अभय सहाकार, अनिश जैन, प्राजक्ता धुमाल, सागर तुपकर, मनोज जैन, गिरीश विठालकर, मुन्नालाल जैन ने डॉक्टर धुमाल के कार्यों की सराहना की। सुमत लल्ला ने कहा कि आपने समाज के गरीब परिवार में खुशियां बांटने का जो प्रयास किया है वह सराहनीय है। डॉक्टर धुमाल ने कहा कि मुनिश्री तरुण सागर जी से मुझे आशीर्वाद प्राप्त हुआ है, जिससे मुझे कार्य करने की ऊर्जा प्राप्त होती है। इस उपलब्धि श्रेय मेरी धर्मपत्नी पद्मजा धुमाल को जाता है, जिनके अमूल्य सहयोग से ही आज मैं इस उपाधि का पात्र बन पाया हूँ। उन्होंने अपने सत्कार के लिए सभी का आभार माना। ट्रैफिक पुलिस ने मोटर वाहन अधिनियम के विभिन्न धाराओं के अंतर्गत कुल मिलाकर तीन हजार एक सौ तिरसठ वाहन चालकों पर कार्रवाई की और उनसे कुल मिलाकर एक लाख पैंतीस हजार रुपए का जुर्माना वसूला। इसी तरह मुंबई शराबबंदी अधिनियम के अंतर्गत तीन मामलों में तीन आरोपियों को गिरफ्तार किया गया और उनसे पाँच हजार आठ सौ रुपए का सामान जब्त भी किया गया। इसके अलावा जुआ अधिनियम के अंतर्गत तीन मामलों में आठ आरोपियों को गिरफ्तार किया गया और उनसे दो हजार पाँच सौ रुपए का जुर्माना वसूला गया। उपरोक्त सभी ऑपरेशन संयुक्त रूप से nagpur सिटी पुलिस द्वारा किए गए थे। ट्रैफिक विभाग ने यह आह्वान किया है कि नागरिक वाहन चलाते समय वाहन से संबंधित सभी दस्तावेज अपने पास रखें।
तो nagpur hulchul में आज इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews। नमस्कार।